Hello नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sandhya और एक बार दोस्तों हम फिर हाजिर हैं आपके सामने reasoning के एक नई सीरीज लेके, जिसमें हम आपके लिए ऐसे क्वेश्चन लेके आए हैं जो कि बार बार हर कंपटीशन एग्जाम में आपको लगभग देखने को मिल जाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपका क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया हुआ है स्क्रीन पे, ये आपको दिया हुआ है B C dash B dash C फिर dash B dash C C B. अब आपके पास आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, तो आप इसको सॉल्व कैसे करेंगे देखिए आपको क्या करना है दोस्तों, इसके लिए दो टर्म्स होती है। सबसे पहले टर्म्स तो ये है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप यहाँ पे देख लीजिए कि आपके पास जो टोटल यहाँ पे नंबर्स है वो कितने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं सबसे पहले तो ये दोस्तों आपके कितने हो जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है। आपके पास टोटल दिए हुए हैं बारह, तो बारह का हम जब गुणनखंड करेंगे दोस्तों तो याद हो जाएगा तीन और चार, ठीक है। तो इसका मतलब या तो जोड़ा जो है आपका तीन का बनेगा या फिर बनेगा आपका चार का। और दोस्तों नब्बे परसेंट क्वेश्चन इसी तरीके से सोल्व किए जा सकते हैं बहुत जल्दी। बाकी के जो दस परसेंट है वो आपका अनुमान से करना होगा, जिनकी कोई ट्रिक्स नहीं होती है, तो इसके लिए आपको कॉमन सेंस आपका लगाना होगा। अब देखिए इसमें आपको दिए हुए हैं बारह और इसमें आपको जोड़े बनाने तीन या चार की। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि जोड़ा तीन का बनेगा या जोड़ा चार का बनेगा। तो आप यहाँ पे देखिए दोस्तों, तीन में आपके पास यहाँ पे लास्ट आपको दिया हुआ है सी सी बी, ठीक है। तो इसी तरीके से यानी कि आपके पास अभी जो बी दिया हुआ है तो यहाँ पे हम यहाँ से मान लीजिए तो एक सी अगर यहाँ पे होता तो क्या होता, सी सी बी, ठीक है। अब आपके पास यहाँ पे क्या करना होगा हमें, तो यहाँ पे आप ऑप्शन में देखिए आपके पास सी के बाद में या तो बी दिया हुआ है या फिर ए दिया हुआ है। तो आप यहाँ पे यदि ए करते हैं तो यहाँ पे आपका ये हो जाएगा दोस्तों बी ए सी, यानी कि इस तरीके से आपका तीन का जोड़ा जो है वो बिल्कुल नहीं बन रहा है। तो हम क्या करेंगे, अब हम बनाएंगे जोड़ा चार का। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम बी, यहाँ पे सी आपको दिया हुआ डबल बार, तो हमने यहाँ पे सी के बाद सी ही ले लिया, तो यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों सी। अब ये जोड़ा हो गया बी सी सी बी। अब इसी तरीके से क्या आगे भी बन पाएगा, तो देखिए फिर यहाँ पे लेंगे हम बी आपको दिया हुआ है, फिर हम लेंगे यहाँ पे सी, सॉरी बी के बाद हम क्या लेंगे दोस्तों यहाँ पे, फिर यहाँ पे हम ले लेंगे दोबारा बी, ठीक है। तो बी फिर आपके हो जाएगा यहाँ पे सी, और फिर यहाँ पे हम एक और सी ले लेते हैं, तो ये आपका हो जाएगा बी सी सी बी। फिर इस तरह से एक जोड़ा दोस्तों आपको यहाँ और बन जाएगा कि अगर हम यहाँ पे बी ले लेते हैं तो इसी तरीके से सी बी सी बी लेने पे आपका चार का जोड़ा बन रहा है, जो कि आपको ऑप्शन बी में दिया हुआ है। इसी तरीके से इस क्वेश्चन को दोस्तों हम सॉल्व कर सकते हैं बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी। अब दोस्तों हमारा हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया हुआ है डी बटा फाइव, जी बटा नौ, जे बटा चौदह और एम बटा में ट्वेंटी। आपको बताने कि नेक्स्ट जो सीरीज है वो आपकी क्या होगी। अब दोस्तों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होता है, सीरीज बनानी होती है। तो सीरीज के लिए देखिए दोस्तों डी आपके पास यहाँ पे देखिए चार पे है और जी होता है आपका सात पे, यानी कि यहाँ पे आपके पास हो रहा है प्लस तीन, फिर जी और जे में फिर हो जाएगा आपका प्लस तीन, और फिर जे और एम में भी हो जाएगा आपका प्लस तीन।
तो इसी तरीके से आपकी जो नेक्स्ट सीरीज क्या होगी, वहां पे भी क्या होगा आपका प्लस तीन हो जाएगा। ये तो हो गया आपका ऊपर की संख्या, ठीक है। अब हम नीचे में देखें तो पांच और नौ में अंतर है चार का, फिर नौ और चौदह में अंतर है पांच का, और फिर चौदह और बीस में अंतर है छह का। यानी कि आगे आपको क्या करना है, प्लस सात कर देना है। तो बीस प्लस सात हो जाता है सत्ताईस, और यहाँ पे देखिए एम आपका हो जाता है तेरह पे, तो पी हो जाएगा आपका सोलह पे, ठीक है, यानी कि प्लस तीन करके। तो पी बटा सत्ताईस दोस्तों हो जाएगा आपका आंसर, जो कि आपको ऑप्शन डी में दिया हुआ है। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब दोस्तों हमारा हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये है दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। 40 मीटर ऊंचे खंबे पर एक बंदर है, वो द, एक दिन में 10 मीटर चढ़ता है और 10 मीटर फिसलता है। तो आपको बताना है कि वह कुल कितने दिन में ऊपर चढ़ जाएगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को सोल्व करना भी बहुत ही आसान है। आपको केवल एक बात याद रखनी है कि वो चढ़ कितना रहा है और उसके पास टोटल कितना है। देखिए टोटल है उसके पास 40 मीटर, चढ़ रहा है वो एक दिन में 10 मीटर, ठीक है, और बच कितना रहा है यहाँ पे देखिए, जब 4 मीटर वो फिसल जाता है तो उसके पास बचता है 6 मीटर, ठीक है, और फिर प्लस आपको एक कर देना, इसको आप सॉल्व कर लीजिए। तो 40 में से 10 गए तो दोस्तों यहाँ बचा आपके पास 30, और 30 बटा में आपके पास कर देंगे हम नीचे 6, प्लस कर देना आपको एक, तो दोस्तों ये कट जाएगा इससे 5 बार, 5 प्लस 1 कर देंगे तो ये हो जाएगा 6, यानी कि एक दिन में वो कुल कितने वो कुल कितने दिन में ऊपर चढ़ जाएगा, तो ये दोस्तों आपका हो जाएगा 6 दिन में वो उस खंबे पे पूरा चढ़ जाएगा। ये दोस्तों हो गया आपका आंसर, ठीक है। इस तरीके से आप बहुत आसानी से इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हैं। अब दोस्तों हमारा हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि किसी कूट भाषा में इंग्लिश को दो बटा पाँच लिखा जाता है तो बताइए कूट भाषा में मैथ्स को कैसे लिखा जाएगा। देखिए अब सोचने वाली बात इसमें ये है, कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, इंग्लिश को दो बटा पाँच कैसे लिखेंगे, आप इसकी क्या सीरीज बनाएंगे कि दो बटा पाँच हो। आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, डिवाइड कर लीजिए, एडिशन कर लीजिए, सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, लेकिन आपका दो बटा पाँच नहीं आएगा। इसका मतलब इसमें कुछ लॉजिक है जो कुछ अलग है। अब हम क्या करेंगे, इसमें वोवल कॉन्सोनेंट है जो वो देखते हैं। तो इंग्लिश में दोस्तों ई और आई है जो वो दोनों वोवल्स यानी कि स्वर है, यानी कि स्वर हमारे पास हो गए दो, बचा क्या आपके पास, बचा आपके पास ये देखिए यहाँ पे टोटल जो है वो कितने हैं, वो टोटल आपको दिए हुए हैं यहाँ पे छह करेक्टर, ठीक है। तो आपके पास यहाँ पे और जो करेक्टर्स है वो कितने बचे, एक दो तीन चार, ठीक है। तो चार आपके पास ये बचेंगे, यानी कि यहाँ पे कूट भाषा में दोस्तों आपको दो बटा पाँच नहीं होगी, दो बटा चार है, तो दो बटा चार आपका हो जाएगा ये।
ठीक है, तो दो बटा चार दोस्तों आपका इंग्लिश लिखा जाता है। आपको बताना है कि कूट भाषा में मैथ्स को कैसे लिखा जाएगा। दोस्तों इसमें जो लास्ट आपका रेलवे का एग्जाम जो हुआ था उसमें कुछ करेक्शन जो थे वो होने बाकी थे, तो मैंने क्वेश्चन एज इट इज लिख लिया था, लेकिन बाद में इसका करेक्ट वर्जन जो आया था उसमें दो बटा चार दिया हुआ था। ठीक है, तो देखिए कूट भाषा में आपको बताना है कि मैथ्स को कैसे लिखा जाएगा। तो मैथ्स लिखने के लिए देखिए आपके पास वोवल और कॉन्सोनेंट का आपको यहाँ पे भी आपको फंडा लगाना है। तो देखिए आपके पास मैथ्स में केवल एक वोवल्स है और कॉन्सोनेंट देखिए आपके पास कितने हैं, कॉन्सोनेंट आपके पास बचे दोस्तों एक दो तीन चार, चार आपके पास कॉन्सोनेंट बचे, यानी कि एक बटा चार जो है वो आपका आंसर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन बी में दिया हुआ है। ठीक है, इसी तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब दोस्तों हमारा हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये है दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि घड़ी का आठ बजकर बीस मिनट पर घड़ी की दोनों सुइयों के मध्य कितने डिग्री का कोण बनेगा वो आपको बताना है। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको घड़ी का जो फॉर्मूला है वो अप्लाई करना होगा, और वो फॉर्मूला होता क्या है आपको निकालना है दोनों के मध्य कोण। तो उसके लिए दोस्तों आपका जो फॉर्मूला होता है वो होता है ग्यारह गुना में मिनट माइनस आपको होता है साठ साठ गुना बजे और बटा में आपके पास हो जाता है दो। अब देखिए ग्यारह गुणा में करना है मिनट, मिनट हमको दी हुई है आठ बजकर बीस मिनट यानी कि बीस मिनट माइनस साठ गुणा में आठ बजे यानी कि आठ हम इसे क्या कर देंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे और बटा में हमें करना है दो। अब देखिए ग्यारह को आप दो से मल्टीप्लाई, बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका हो जाएगा दो सौ बीस और साठ को आपको आठ से मल्टीप्लाई करना हो जाए तो ये आपका हो जाएगा चार सौ अस्सी बटा में हो जाएगा आपका दो। तो चार सौ अस्सी में से दो सौ बीस गए दोस्तों तो ये आपको बचा दो सौ साठ, दो सौ साठ बटा दो आप करेंगे तो ये आपका हो जाएगा एक सौ तीस डिग्री, यानी कि आपका ऑप्शन ए है जो वो आपका करेक्ट आंसर है, यानी कि दोनों सुइयों के मध्य एक सौ तीस डिग्री का कोण बनेगा। दोस्तों आज की हमारी वीडियो में बस इतना ही। यदि वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को subscribe कर लीजिए। दोस्तों आप हमसे इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पर जुड़ सकते हैं। मिलते हैं अगले तक के लिए जय हिंद।